भाई सभी को ना सुनील भैया जी का प्रणाम, जय श्री महाकाल। सभी के चरणों में सुनील भैया जी का प्रणाम, ठीक है। और गुरु गुरुदेव जी को भी प्रणाम, ठीक है, सभी को प्रणाम। भाई टॉपिक तो क्या है, आपने सब ने बेरा है कि टॉपिक है। चलो मैं भी दो चार बात बोल दूँ, मैंने भी सोचा चलो टाइम अपना दौरा तो खूब है, लोगा दौरा टाइम को नहीं होता होगा, मेरे दौरा तो खूब टाइम है, ठीक है। तो मैंने सोचा चलो एक एमसी जो हर्ष भैया का और मनु भैया का जो विवाद चल रहा है, तो हम भी दो चार बात बोल देवा, ठीक है। तो भाई सिस्टम के बन रहा है, आपने सब ने बेराए है, हैं। ये कैसे हर्ष की रैली काट रखी है मनु भैया ने, इतना बुंडा सांग कर रखा है। <laughs> मन तो वीडियो देख देख के भी हंसी आवा है कि भाई देख क्यों कर रैली काटने लग रहे हैं। मतलब हर्ष जब तक था धाम के ऊपर तो बड़ा बढ़िया हर्ष था, ठीक है, सब कुछ बढ़िया था सबके में। लेकिन अब हर्ष चला गया भाई, अपना उसने सिस्टम कर लिया तो भाई दिक्कत होगी, हैं। तो भाई <clears throat> देख हर्ष भाई ते भी एक बात बोलना चाहूँगा मैं, ठीक है। और भाई बड़ा भाई है, ठीक है, गलती हो तो कोई हो तो माफ़ कर देना भाई, मैं सबका छोटा भाई हूँ, ठीक है। क्योंकि भैया जिसका लाग जाओ है वो तो भाई फिर मेरे हिसाब तो तीन सराला हो जाओ है सारे, चाहे सुनील भैया लगा ले, चाहे मन्नू भैया लगा ले, चाहे हर्ष भैया लगा ले, प्रीतमभईया लगा ले, चाहे कोड साइन लगा ले, ठीक है, अपने आप ने बेरा नहीं के समझने लग जाओ है। तो भाई हर्ष बात इसी है, ये मान ले देख मन्ने उस टाइम पे जब तने वीडियो बनाई, मन्ने भी थोड़ा सा गलत फील होया था। मैंने मनु भैया ते भी कहा कि भाई गुरुजी देखो ये हर्ष भैया ऐसे कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, ठीक है। तो मतलब है ना, अब जैसे अब मनु भैया ने तुम्हारी वीडियो डाल दी तो अब तुम्हें भी देख कितना दुख हो रहा है, हो रहा है ना। उस टाइम पे मेरे को भी इतना ही दुख हुआ था, तभी मेरा झगड़ा हुआ था। और मेरा कोई मनु भैया से स्पेशल सिंह नहीं फंसे मेरे भाई, ठीक है। तो मतलब हो सकता है कि भगवान ने आपको एक रियलाइज किया हो, ठीक है। देखो गलती किसी से भी हो सकती है, इंसान जो है वो भगवान तो होता नहीं है, वो भी इंसान ही है, ठीक है। इंसान इंसान ही है, भगवान भगवान है भाई, गलती किसी से भी हो सकती है। तो मैंने सुबह सुबह वीडियो देखी कि भाई मनु भैया को जैसे कि हर्ष भाई महावीर धाम से ना जवाब आया, तो भाई यार एक बात समझ में को नहीं आती, जवाब देना तो, तो अच्छे तो देता, बढ़िया अच्छे थे, पूरी परफॉर्मेंस में नहीं दिया जवाब, सही बताऊं तो, ठीक है। क्योंकि देख मान ले भाई झगड़ा हो गया तो अच्छे तो ये करे, भले नाश हो लिया तो सत्यानाश से बैठा हुआ, फिर क्या करना है, नहीं है अच्छे तो करे क्यों करना है वो। तो भाई थोड़ा सा जो वीडियो में जवाब दिया हर्ष भाई ने, थोड़ा सा मेरा डर डर के दिया है कति बिल्कुल ही, ठीक है।
तो एक बात और बता दूं मैं, <clears throat> चलो ठीक है, हर्ष ने जो कर दिया वो कर दिया। ये भाई बंद किए तो किसी तक बैठा कौन जाऊँ था, उसने बता दिया कि भाई हमारा हिसाब बराबर हो लिया, ठीक है भाई, ठीक है भाई, अगले ने मान ले काम करे तो भाई सैलरी दी है भाई, इनका हिसाब बराबर हो गया, अच्छी बात है। अब कोई भी मिस्त्री है काम सीख के भाई अपना दुकान तो खोल लेगा, और तुमने सारा ने कि भाई सब सब ने दुकान खोल रखी है अपनी, आए समझ में। मैं जो भगवान का भक्त होता है ना, भगवान का भक्त होता है और जो अच्छी तरह से भक्ति कर लेता है, तो उस इंसान का समाज में रहने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा, वो समाज से दूर हो जाएगा, उसको समाज से कोई मतलब नहीं है। तो मैं भी यही कहूँगा कि भाई सभी ने दुकानें खोल रखी हैं, मनु भैया ने भी, हर्ष ने भी, प्रीतम ने भी, और जितने भी मतलब बड़े बड़े धाम है, सबने अपने अपने बिजनेस खोल रखे हैं। बट भाई बिजनेस खोल रखे हैं लेकिन उनमें लाभ तो हो रहा है लोगों को, ऐसी बात तो है नहीं। और दूसरा भाई बिजनेस खोल रखा है, सीधी सी बात है, तो सबसे पहले बिजनेस तो तुम सभी ने खोला है, ठीक है। और बच्चे वही करेंगे ना जो बड़े करते आए हुए, तो बच्चे भी वही करेंगे। तो जैसे जो बड़ों के संस्कार होते हैं, छोटे भी वही संस्कारों में आएंगे ना, फिर उसकी परफॉर्मेंस भी उसी के अंदर आएगी। तो अब मतलब जो मतलब जो मतलब जैसे कि क्या बोलते हैं, पहले तो आठ आठ हज़ार रुपये की क्रिया होती थी, दस दस लोग पता नहीं कितने कितने रुपए, लाख लाख रुपए दे के आए हैं, ठीक है। और मैं नाम नहीं लेना चाहता कौन लाख दे के आए, किसने कितना क्या दिया है, किसी की पर्सनल फीस भी ली है जहाँ जाते हैं लोग। तो भाई वो बिजनेस नहीं है, वो दुकान नहीं है, वो क्या सिस्टम है भाई, मेरे को भी एक वीडियो बना के बता देना, ठीक है। क्योंकि देख मेरे को डर नहीं लगता, ठीक है। मैं थोड़ी सी जुबान का ऐसा ही बंदा हूँ, क्योंकि महाकाल का भगत हूँ, किसी से डर है नहीं। भय मुक्त सुनील भैया इसीलिए लिख रखा है मैंने, ठीक है। भय मुक्त सुनील भैया, किसी का भय नहीं है सुनील को, चाहे वो अपने आप में चाहे बेशक से कुछ भी बनाओ। दूसरा फिर <clears throat> किया है तो हर्ष ने ये जवाब दे दिया, तो भाई हर्ष दे मन ने भी उस दिन नो ही लग गया था, ठीक है। और आज तक तेरा गैल भी नो ही बन गई, आज मनु भैया तेरा सिस्टम बिगाड़न लग रहा है, ठीक है। ताकि लेकिन भाई एक बात सुन ले, किसी का किसी तक कुछ नहीं बिगड़ा है, ठीक है, किसी का कुछ नहीं होता और ना कोई बिगाड़ने वाला। जब तक हम भगवान के सच्चे भगत हैं ना, तो कोई हमारा हाथ लगाऊं या कौन नहीं, ना कोई भूत प्रेत कुछ कर सकता, ना कोई भगत कर सकता, ना तांत्रिक कर सकता, ठीक है। तो मेरी आँखा में देखेगा ना तो आँखा में तने बेरा पाट जाओगा कौन बोलने लाग रहा है। आ गया, थोड़ी सी हरियाणवी लैंग्वेज है मेरी, तो बेरा पाट जाओगा। मेरी आँखा में देखते हैं कि भाई कौन बोलने लाग रहा है, और कमेंट करके जरूर बता दी कि कौन बोलने लाग रहा है, ठीक है। तो देख मन्ना कोई घमंड वाली बात नहीं है, ठीक है। चल ठीक है भाई गुरु था, बट मैं ये कहूँगा कि भाई गुरु को भी ऐसे वर्ड जो है ना उसको शोभा नहीं देते। मैंने पहले भी यही कहा है वीडियो के माध्यम से कि भाई ऐसे वर्ड शोभा नहीं देते, ठीक है। वो बच्चा बीमार था, एक एक साइड तो बोल रहे हैं कि ये गद्दी लगा है, एक साइड फिर वही वही सिस्टम आ गया ना, जब वही है। अगर मान लो अब कोई भी बंदा हो, ये काले सराला का दाप को नहीं आया करे, ठीक है। कोई भी बंदा हो, चाहे इसमें मनु भैया हो, चाहे हर्ष भैया हो, चाहे सुनील भैया हो, हर बंदा ने सोचा भाई मेरे तो भी अच्छे पेशेंट आए। भाई पेशेंट आओगे जब हमारा काम चलेगा, क्योंकि भाई खर्चे भी इतने हुए हैं कि लाकड़ी के फ्री में आए हैं, हैं धोने में लकड़ी फूकण लाग रहे, गोले फ्री में फूकण लाग रहे, दूसरा हमारे भी तो घर के खर्चे हो भाई, ठीक है। आम जा फ्री में करने लाग गए तुम्हारा, इस आया जा फ्री में करनिया था तो पहले ही कर लेता, जरूरी थे आठ आठ हजार रुपये, बारह बारह क्रिया पता बेरा नहीं कि बीस बीस क्रिया थी, ठीक है। तो भाई देख माफ़ करना, मैं मैं तुम्हारा बच्चा हूँ, ठीक है, बट जो बात बोलनी होती है सुनील भैया बोलते बोल के ही रहते हैं, क्योंकि फिर मेरा ना वो मन में ना भरे रहता है, वो भरा है यार क्या बोलूँ मैं, ये ऐसा सिस्टम हो रखा है, ऐसा सिस्टम हो रखा है, तो इसलिए मैं वो चीज़ें ना बाहर निकाल ही देता हूँ, फिर बाद में रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अब दूसरी बात है भाई, पेशेंट है ना, पेशेंट तो हर्ष के मेरे पास भी आते हैं, प्रीतम के भी आते हैं, मनु भैया के भी आते हैं, ठीक है। तो भाई कोई किसी का सक्षम नहीं है, आया समझ में, चाहे वो कितना ही बड़ा भगत हो, जिसके हाथ से इलाज लिख रखा होगा ना उसी के हाथ से होगा। और मैं तो यही कहूँगा, मेरे पास पास पेशेंट कहाँ से आते हैं, सारे उधर से ही आते हैं भाई, सारे पेशेंट उधर से ही आते हैं और ठीक भी होते हैं। बट मैं इस चीज़ की पब्लिसिटी नहीं करता। अगर मैंने दस दस पेशेंटों की वीडियो डाल दी तो फिर क्या हाल होगा, ये सोच के देखो ना, ठीक है। तो भाई कोई किसी में सक्षम नहीं है, ना कोई बड़ा भगत है, आया समझ में। सभी प्रभु का नाम लेते हैं, सभी अपनी भक्ति करते हैं। और शमशान का चक्कर काट के देख लेना, बहुत आए बहुत गए, बहुत सारे इतने बड़े बड़े ऋषि मुनि हुए हैं, बहुत तपस्वी हुए हैं, सारे चले गए भाई, तेरे को भी जाना है, आ गया ना समझ में। शमशान का चक्कर एक काट के देख लेना, पता चल जाएगा कितने बड़े बड़े अमीर और कितने बड़े धुरंधर सारे उसी के अंदर समा गए। किसके अंदर? इसी के अंदर समा गए भाई। ये जो राख लपेट रखी है ना, इसी के अंदर समा गए वो, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा मैं, ठीक है भाई। देखो भक्ति वो भी करता है, तुम भी करते हो, तुमने थोड़ी सी ज़्यादा कर ली, वो उसका लेवल तुम्हारी एज में आएगा जब वो भी ऐसा ही होगा, आ गया ना समझ में। और बात चौबीस चौबीस घंटे की बैठने की, तो भाई सुनील बैठने के लिए तैयार है, ठीक है। चैलेंज एक्सेप्ट कर लेना, चाहे कोई भी हो भाई। चौबीस घंटे सुनील बैठ सकता है, चौबीस घंटे सुनील ध्यान में बैठ सकता है, हिलेगा भी नहीं चौबीस घंटे तक, ठीक है। और त्राटक का एक्सपीरियंस पाँच घंटे का है, आ जाना चैलेंज में। कभी अपने आप को धुरंधर समझते हो कोई भाई, पाँच घंटे आंखें खुली रख सकता है सुनील, चौबीस घंटे ध्यान में मगन रह सकता है सुनील, बिना हिले डुले, आ गया ना ध्यान में। चौबीस घंटे हवन के आगे बैठ सकता है और पांच धूणे की तपस्या चलेगी अभी पांच तारीख के बाद में, अप्रैल में, ठीक है ना। तो भाई ये मत सोचो कि हमारे से ऊपर कोई नहीं है, ठीक है। मैं मेरा घमंड नहीं बता रहा, मैं अपनी भक्ति के ऊपर बोल रहा हूँ कि भाई मैंने भक्ति कर रखी है, साधना कर रखी है, मैंने भी साधनाएं की हैं, किसी से कुछ नहीं लिया आज तक सुनील ने भाई, किसी से कुछ नहीं लिया है, फिर भी करता है। क्यों करता है? मुझे अपने इष्ट पे विश्वास है, ठीक है। गुरुओं ने तो हमेशा धोखा दिया है, आ गया ना समझ में, और आगे देते रहेंगे, क्योंकि वो पहले वाले गुरु रहे नहीं, क्योंकि सबको अपना स्वार्थ से मतलब है। बस ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा भाई। जय श्री महाकाल।